वीडियो का अज यह वीडियो होने वाला है और कलकता मेट्रो आप सभी को पता होगा इंची सो पराइकाजय सब्से कसे पहले मेट्रो सुरू कलकता में Landing器 का एक सफर हम करने वाला है और आपको उसके बारे में कुछ डिटेल भी मिलने वाले हैं को है वीडियो देखे आपको अच्छी जानकारी मिलेगी और उमिद करते हैं आपको वीडियो भी अच्छा लगेगा यदि अच्छा लगता हो तो कमेंट करके जरूर बताए हैं में और यदि चैनल पे है तो सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को ओन कर दे जिसे आने वाले वीडि शुरू करते हैं तो दोस्तों आज का ये सफर हम यहां से सेंट्रल से कोलकता सेंट्रल से करने वाले हैं जो दक्षनेश्वर तक हम जाएंगे और इस सफर में आप देखें ये प्लेटफोरम पे अभी है और हमने टिगट ले ली है और अभी हम नीचे ट्रेन की तरफ जाते हैं और वहां से हमारा सफर शुरू होता है पूरा वीडियो देखें आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है ये नीचे प्लेटफोरम आ गया जहां हमारी ट्रेन हमें मिलने वाली है कलकता मेट्रो जब शुरू की गई थी ये पांच लाइन का प्लान था लेकिन तीन लाइन पे काम हुआ और अभी तीन लाइन चल रही है जिस लाइन पे हम अभी जा रहे हैं ये दक्षिनेशवर ठाकूरपूर का रस्ता है ठाकूरपूर लेकिन हम यहां सेंट्रल से इसमे बैठने वाले है जो दक्षिनेशवर ठक जाएंगे और यह हमारी ट्रेन जिसमें हम अंदर आ गया है दर्वाजा इसका बंद हो गया है और अभी यह यहां से रवाना हो चुकी है यह देखिया आप काफी भीड इसमें दिख रही है काफी लोग खड़े हुए हैं यहां से हमारा सेंटरल से रस्ता तो है हमारा सफर शुरू हुआ है और यह रास्ता हमें दक्षनेश्वर्ट तक ले की जाएगा यह एक और स्टेशन आ गया इसको भी क्रोश करते हुए आगे बढ़ेंगे हर ट्रेन के अंदर जो कलकता मेटरों की जो ट्रेन चल रही है उनमें हर ट्रेन के अंदर आठ कोच हैं आठ डबों की यह ट्रेन होती है और 30 किलोमेटर परती गंटे के इसाफ़ से इसका ओस्त स्पीड है वशे इसकी ज्यादा ज्यादा स्पीड 55 किलोमेटर तक जा सकती है औ और दूसरे टाइम में 10 से 15 मिनिट में हर स्टेशन पे ट्रेन पहुंच आती है। हर ट्रेन की बात करें तो 2590 लोग एक ट्रेन में इसमें यातरा लगबग कर सकते हैं। जिसमें हर कोज की बात करें तो 48 लोग बैठ सकते हैं बैठने की सीट है। और 278 खड़े हो सकते हैं हर कोज में। इस तरह से ये पूरा इसका हिसाब किताब है। और सेंट्रल से ये ट्रेन हमें जैसे मैंने कहा दक्षनेस्वर तक लेकी जाएगी। तो सेंट्रल से अगला स्टेशन महात्मा गांधी रोड उसके बाद गिरिस पार्क, सोभा बाजार, सुल्तान, सुल्तान नुटी, स्याम, स्याम बाजार, बेल गाचिया, दम दम, नोवापारा, बरा नगर और दक्षनेस्वर इस तरह से ये पूरे स्टेशन इसमें आते है दक्षनेस्वर तक बातों बातों में हमारा स्टेशन दक्षनेशुरू भी आ गया और हमारी ट्रेन वापिस भी घूम चुकी है कि यहीं से यह ट्रेन वापिस चली जाती है यह वीडियो यहीं तक रखेंगे यह दक्षनेशुरू का स्टेशन है और यहां से अभी नीचे जाकर के दूसरी ट्रे अधिनत कर्द्धरों से ही दूसरी ट्रेन जो लॉकल चलती है उसमें यह हम जाने वाले हैं अगे का वीडियो आपको हावड़ा का मिलेगा यहां जो लोकल जो ट्रेन चलती है उस वीडियो को जरूर देखें जिससे आपको पूरे क्रिप कर और पूरा में जो ट्रिप कर आँ पूरा कोस्टल भारत की यातरा कर आँ और ये साथ हजार किलोमेटर का दो महिने का पूरा मेरा सफर है जिसमें अभी कलकता में हैं कलकता को अक्सप्लोर करें कलकता को देख रहे हैं और उसके बाद अगला स्टेशन अगला सिटी और अगला स्टेट हम जाएंगे तो पूरा वीडियो आप तक पहुंच सके इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का ध्यान रखें जै हिन जै भारत